मैं स्ट्रॉबेरी के फार्म हाउस पर आया हूँ, बनारस के चिरई गांव ब्लॉक के कुकुड़हा ग्राम में। और यहाँ एकमात्र कि किसान हैं हमारे इंजीनियर अनिल कुमार सिंह जी, जिनका ये फार्म हाउस है। और इस फार्म हाउस पर इन्होंने डेढ़ एकड़ में स्ट्रॉबेरी की खेती की है। इस फार्म हाउस का मैनेजमेंट जो देख रहे हैं और उनसे मैं ले चल रहा हूँ आपको बात करने के लिए, वो अपना परिचय देते हुए आपको किसान भाइयों बताएंगे। अपना परिचय दीजिए।
जी, मेरा नाम अविनाश कुमार सिंह।
तेज बोलिए।
मेरा नाम अविनाश कुमार सिंह और मेरा गांव है शिवदसा, थाना चौबेपुर, ज़िला वाराणसी का मैं रहने वाला हूँ।
दो सौ पचास क्विंटल हो गया। एक क्विंटल में कितना हुआ? सौ
और हम लोग स्ट्रॉबेरी की खेती करीब पिछले साल से कर रहे हैं।
दो सौ पचास और दो ज़ीरो। कितने किलो हो गया?
बाकी आप।
और हमारे पास पौधे कितने थे?
आ, आप शिवदसा का फार्म हाउस देखते हैं तो क्या वहाँ भी स्ट्रॉबेरी लगा है?
पचास हज़ार पौधे थे।
जी।
अच्छा, तो वहाँ पर कितना लगा हुआ है?
वहाँ पे हमारे पास
वहाँ पे लगा है करीब हमारे पास एक एकड़ से थोड़ा कम है।
एक एकड़ से थोड़ा कम है।
जी।
अच्छा, और आप यहाँ यहाँ का फार्म हाउस देखते हैं?
हाँ अनिल कुमार मौर्य।
आपका नाम है अनिल कुमार मौर्य।
हाँ।
तो मौर्य जी ये बताइए कि आप इसी गांव के हैं क्या?
हाँ इसी गाँव के।
इसी गांव के हैं। ये बनारस के चिरई गांव ब्लॉक के अंतर्गत ये कुकुड़हा गांव आता है, जहां पर ये अनिल कुमार मौर्य, हमारे आदरणीय अनिल कुमार सिंह इंजीनियर साहब का जो फार्म हाउस है, वो इनकी अनुपस्थिति में ये देख रेख करते हैं। तो हम पूछना चाहते हैं आपसे कि इस डेढ़ एकड़ से आप कितना आ, उत्पादन ले लेंगे?
करीब में साठ से सत्तर कुंटल तक आ जाता है।
साठ सत्तर कुंतल आप सीजन भर में ले लेंगे।
हाँ।
अच्छा अच्छा, ये इनका कहना है कि इस डेढ़ एकड़ से साठ सत्तर कुंतल हम इसका आ, उत्पादन ले लेंगे। और ये उत्पादन को कैसे बेचते हैं और आपको अगर संपर्क करना है आदरणीय इंजीनियर साहब से, तो देखिए मैं इनका पता इनके पैकिंग पर लिखा हुआ है, मैं आपको दे रहा हूँ, आप इसको अपनी तरह अपने से नोट कर लीजिए। अगर आपको कोई परेशानी दिक्कत होती है तो निश्चित तौर पर हमारे इंजीनियर साहब पढ़े लिखे भी हैं और उनका शौक़ भी बड़ा बेहतरीन है। किसानों के लिए ये इतना बढ़िया मार्गदर्शन का काम कर रहे हैं, ये आप इनसे आप मार्गदर्शन ले सकते हैं। तो मैंने आपको देखिए इस पर जो नंबर लिखा हुआ है वो मैंने आपको दिखाया।
इसको पीछे तरफ़ उलट।
और देखिए कैसे ये पैकिंग तैयार करके ये ये मार्केट तक भेजते हैं, ये आप अपने से खुद देख सकते हैं। और आपको आगे भी दिखाते हैं कि देखिए इनके इनका पूरा ये बाज़ार तक जाने के लिए मटेरियल तैयार है। ये देखिए ये बाज़ार तक जाने के लिए मटेरियल तैयार है और इस पर सब पर लिखा हुआ है डॉक्टर अनिल अनिल एग्रो फार्म और इनका कांटेक्ट नंबर भी लिखा हुआ है। आप इस कांटेक्ट नंबर से भी अगर आप चाहें तो ये कर सकते हैं।
और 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 भी विशेष जानकारी के लिए आप, मैं फिर ले चलता हूँ आपको।
उधर से घूम के।
ये
ये जो है
साठ सत्तर कुंतल जो ये उत्पादन हो जाएगा तो सर ये बताएँ कि साठ सत्तर कुंतल उत्पादन से ये कितनी आमदनी हो जाएगी?
करीब करीब जो है तीस लाख के करीब आपको आमदनी हो जाएगी।
डेढ़ एकड़ से तीस लाख आमदनी की की ये, ये योजना बना रखे हैं और ज़्यादा भी हो सकता है, ये तो इसको कमतर करके बता रहे हैं, लेकिन इतना तो इनको मिल जाना ही मिल जाना है। तो ये कितनी अच्छी लाभकर खेती है और कै महीना लगता है सर?
इसको सितंबर में अगर आप लगाएँगे तो ये नवंबर मिडिल से फ्रूट मिलना शुरू हो जाता है।
अच्छा नवंबर मिडिल से फ्रूट देना शुरू कर देगा। अच्छा,
और ये अप्रैल फ़र्स्ट वीक तक जाएगा,
अप्रैल फ़र्स्ट वीक तक ये हाई टेम्परेचर में भी ये ये ऐसा स्ट्रॉबेरी का वैरायटी लाए हैं कि अप्रैल फ़र्स्ट वीक तक ये उत्पादन देता रहेगा और किसान मालामाल हो सकता है और आज की महँगाई का मुकाबला कर सकता है। लेकिन शुरुआती दौर में इसको थोड़ा परिश्रम करना पड़ेगा, थोड़ा सीखना पड़ेगा और इसमें थोड़ा खर्च भी पड़ेगा शुरुआती दौर में, क्योंकि पौधे में ही पैसा लग जाता है। एक पौधा कम से कम बारह रुपये का मिल जाता है। एक अब पूरे डेढ़ एकड़ में कितना पौधा लग गया होगा सर?
करीब चालीस हज़ार पौधा।
चालीस हजार पौधे इसमें लगे हैं। तो इसे आप समझ लीजिए, आप गणित लगा करके कि कितना पूंजी लग सकता है। तो शुरुआत में अगर आप डेढ़ एकड़ नहीं कर सकते हैं, आधा एकड़ में करिए, थोड़े में करिए, पहले सीखिए, थोड़ा करके सीखिए, इसके बाद आप, आप अनुभवी हो जाइए तो करिए। और देखिए कितना आप चादर पूरा बिछा हुआ है और कैसे बढ़िया ये खेती दिखाई पड़ रही है आपको। और, और भी किसी तरह की आपको अगर जिज्ञासा है, जानकारी चाहते हैं, तो मैंने फिर से आपसे कहा कि आप उनके कांटेक्ट नंबर से संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद किसान साथियों, हम इसी तरह का वीडियो ले आते रहते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कोई और सवाल आपका होगा तो आ, अपने कमेंट बॉक्स में जा कर के दीजिएगा। मैं पुनः इंजीनियर साहब पास आऊँगा। धन्यवाद।